नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel Asha study point पर स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग चर्चा करने वाले हैं नए संसद भवन के बारे में। तो चलिए जानकारी करते हैं आपके प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से और जानकारी की भी दृष्टि दोनों से महत्वपूर्ण बनता है हमारा न्यू पार्लियामेंट यानी नए संसद भवन के बारे में चर्चा करते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 दिसंबर 2020 को नए संसद भवन की आधारशिला रखी। बिमल पटेल ने नए संसद भवन का डिजाइन त्रिकोणी या तिकोन आकार में बनाया है। इसमें चार मंजिल हैं। चौंसठ हजार पाँच सौ वर्ग मीटर में निर्मित नए संसद भवन में तीन दरवाजे हैं, जिन्हें ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार नाम दिया गया है। नए संसद भवन में लोकसभा की 888 सीटें हैं, जिसका चैम्बर राष्ट्रीय पक्षी मोर की थीम पर आधारित है। राज्यसभा की तीन सौ चौरासी सीटें हैं, जिसका चैम्बर राष्ट्रीय फूल कमल की थीम पर तैयार किया गया है। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के दौरान लोकसभा में ही बारह सौ बहत्तर से ज़्यादा सांसद एक साथ बैठ सकते हैं। नए संसद भवन का डिज़ाइन गुजरात की आर्किटेक्चर फर्म एचसीपी डिजाइन्स एवं निर्माण टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड के द्वारा किया गया है। नए संसद भवन के निर्माण में लगभग 1200 करोड़ रुपए का खर्च आया है। 28 मई 2023 को भारत के नए संसद भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया और पिछहत्तर रुपए का सिक्का जारी किया गया। एक बार दोस्तों देखते हैं सारे पॉइंट्स को किस तरीके से यहाँ से आपके क्वेश्चन बनेंगे। पहला क्वेश्चन, आधारशिला कब रखी गई? तो 10 दिसंबर 2020 को। किस प्रोजेक्ट के तहत निर्माण किया गया? तो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत निर्माण किया गया। इसका डिजाइन किसने दिया? तो बिमल पटेल के द्वारा इसका डिजाइन दिया गया। आकार कैसा है हमारे नए संसद का? तो त्रिकोणी या तिकोन आकार है। इसकी एरिया की बात करें, क्षेत्रफल के बारे में बात करें तो टोटल आपका चौंसठ हजार पाँच सौ वर्ग मीटर क्षेत्र में इसका निर्माण किया गया है। इसमें तीन दरवाजे हैं जिनको अलग-अलग नाम ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार नाम दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट, नए संसद भवन में लोकसभा की सीटों के बारे में बात करें तो आठ सौ अट्ठासी सीटें हैं, जिसका चैम्बर राष्ट्रीय पक्षी मोर के थीम पर आधारित है। राज्यसभा की तीन सौ चौरासी सीटें हैं, जिसका चैम्बर राष्ट्रीय फूल कमल के थीम पर आधारित है। संयुक्त बैठक के दौरान अगर बात करें तो लोकसभा में ही बारह सौ बहत्तर से ज़्यादा सांसद एक साथ में बैठ सकते हैं। तो ऑब्जेक्टिव आप देखेंगे कहाँ कहाँ जो मुख्य मुख्य पॉइंट हैं, ये आप देख पा रहे हो, ये पॉइंट देख पा रहे होंगे, ये पॉइंट और ये, इस तरीके से ऑब्जेक्टिव आपको इस वीडियो से बनाना है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, नए संसद भवन की डिज़ाइन गुजरात की आर्किटेक्चर फर्म जिसका नाम है एच सी पी डिजाइन्स, और किस कंपनी के द्वारा निर्माण किया गया तो टाटा प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट्स लिमिटेड के द्वारा तैयार किया गया। लगभग खर्च की बात करते हैं तो टोटल खर्च आपका हुआ बारह सौ करोड़ रुपए का। यह भी प्रश्न बन सकता है। उद्घाटन कब किया गया, ये वेरी इंपॉर्टेंट बन जाता है। अट्ठाईस मई दो हज़ार तेईस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसका उद्घाटन किया गया और उसी उद्घाटन स्वरूप पिछहत्तर रुपए का सिक्का जारी किया गया। आइए अब चर्चा का विषय रहा आपका सेंगोल, इसके बारे में जानकारी करते हैं। सेंगोल क्या है इसके बारे में चर्चा करते हैं। सत्ता के हस्तांतरण के रूप में एक राजदंड का प्रतीक है। देखिएगा दोस्तों, सत्ता के हस्तांतरण के रूप में एक राजदंड का प्रतीक है। और भी अच्छे से समझते हैं। नए संसद भवन में रखे जाने वाले सेंगोल वास्तव में भारत की आज़ादी और देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू या नेहरू जी से जुड़ी हुई है। अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत को आज़ादी दी जा रही थी, उस समय ब्रिटिश सरकार से भारतीय सरकार को तत्कालीन प्रधानमंत्री की बात करते हैं तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, को सत्ता हस्तांतरण के रूप में एक राजदंड सेंगोल दिया गया, जिसका संबंध चोलवंशी राजाओं के सत्ता हस्तांतरण से था। तो ये है दोस्तों सेंगोल की जानकारी और नए संसद से बनने वाली सारी जानकारी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।